ओम नमह शिवाय, हर हर महादेव पहले जानेंगे पंचांग, फिर जानेंगे गुरु जी की भविश्यवानी मेश राशी आज कई तरह की गतिविदियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी और आपका योगदान की सराहना भी होगी आपके अपने व्यक्तिगत कारे भी पारिवारिक सदस्यों की मदद से काफी हद तक पूरे हो जाएंगे नजदी की संबंधियों के साथ मेल मुलाकात के अफसर मिलेंगे किसी भी विपरीत परिस्थिती में अपना सकारात्मक दृष्टिकोन बना कर रखें घर के किसी वरिष्ट व्यक्ति के स्वास्थे को लेकर चिंता रह सकती है आज किसी भी अंजान व्यक्ति से बेहस आदी में ना उलजे पडोसी धर्म निभाने में अपना योगदान अवश्य दे नौकरी और बिजनेस में रिस्क लेने से बचें वरना कोई भारी नुकसान हो सकता है तथा कोई परेशानी भी खड़ी हो सकती है बेहतर होगा कि वर्तमान गतिविधियों पर ही अपना ध्यान केंद्रित रखे प्राइवेट नौकरी में कारेभार की अधिक्ता के कारण ओवर टाइम भी करना पड़ेगा दामपत्य संबंधों में चल रहे मनमुटाव दूर होंगे तथा घर का वातावरन पुनह सामाने हो जाएगा कहीं से कोई मनपसंद उफार मिल सकता है शरीर में हलकी सी कमजोरी महसूस होगी गैस एसिडिटी जैसी समस्या भी परेशान करेगी लापरवाही ना करके अपना उचित इलाज ले भागेशाली रंग हैं आस्मानी भागेशाली अंख हैं तीन आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगर दांग करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 85 प्रतिशत साथ दे रही है व्रिश राशी आज पिछले कुछ समय से चल रही अस्तव्यस्त दिंचर्या में ठहरावाएगा समय ज्यानवर्धक व मेहित्वपूर्ण जांकारी प्राप्त करने में व्यतीत होगा किसी प्रेरक व्यक्ती से मुलाकात होगी मानसिक शांती रहेगी रोजमर्रा के काम बराबर चलते रहेंगे अपने व्यक्तिगत मामलों को भी नजरंदाज ना करें आप पर कोई इल्जाम या लांचन लग सकता है आपको भावनात्मक सपोर्ट की भी आवशक्ता होगी सरकारी मामलों को समय रहते सुलजने से आप किसी बड़ी समस्या से बच सकते हैं बिजनेस की विस्तता के बीच परिवार के लिए समय निकालना पड़ेगा मशीनरी के कामों से जुड़े बिजनेस में सफल रहेंगे इंपोर्ट एक सपोर्ट के कामों में सफलता मिलेगी अपनी योजनाएं किसी से शेयर न करें नौकरी की कोशिश कर रहें लोगों को अच्छी खबर मिल सकती है जीवन साथी का घर और परिवार के प्रती पूरा सहयोग रहेगा जिसकी वजह से आप तनाव मुक्त होकर अपने कारियों में ध्यान दे पाएंगे गैस वबधजमी की वजह से पेट डिस्टर्ब रह सकता है अपनी दिंचर्या को सन्यमित रखें तलेबुने खानपान से परहेज करें भागेशाली रंग हैं नीला, भागेशाली अंख हैं साथ आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगर दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका असी प्रतिशत साथ दे रही है मिथुन राशी विवस्तित दिन्चर्या रहेगी तथा अपने किसी भी कारे में अनुबवी लोगों का मार्ग दर्शन लेना आपको निश्चित ही सफलता देगा किसी समाथ सेवा संस्था के प्रति आपका विशेश सहयोग रहेगा मान समान बढ़ेगा कमपटीशन की तियारी कर रहे विद्यार्थियों को मनोनुकूल परिनाम मिलेंगे अपने प्रतिद्वंद्वियों की गतिविधियों से अन्भिगे ना रहे सतर्क और सचेत रहना जरूरी है निकट सम्बंधी अत्वा मित्र के साथ मनमुटाव जैसी स्थिती भी बन रही है रूपे पैसे के लेंदेन सम्बंधी कारियों में सावधानी बढ़ते कारेक्शेत्र की अंदरूनी विवस्था में बदलाव की योजनाएं बनेंगी कर्मचारियों की मदद से आपका कोई ओर्डर आसानी से पूरा हो सकता है सरकारी नौकरी में आफिस की वेवस्था अस्तवेस्थ रहेगी किसी भी अधिकारी से उलजना ठीक नहीं है अपनी योजनाओं में जीवन साथी तथा पारिवारिक सदस्यों की सलाह लेना संबंधों में नज़दी कियां बढ़ाएगा प्रेम संबंधों में एक दूसरे के प्रती भावनात्मक लगाव बढ़ेगा अपने स्वास्थे का भी ध्यान रखें एसिडिटी तथा वायू संबंधी परेशानी से बचने के लिए संतुलित खान पान रखें भागेशाली रंग हैं पीला, भागेशाली अंख हैं दो आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगरदान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका पचासी प्रतिशत साथ दे रही है करक राशी घर की सुक सुविधा संबंधी वस्तों की खरीदारी में समय व्यतीद होगा प्रोपर्टी आदी से संबंधित भी कोई कारे हो सकता है विद्यार्थियों की प्रतियोगी परीक्षा का परिणाम उनके पक्ष में आएगा सिर्फ उन्हें पहले से ज्यादा मेहंत करने की जरूरत है अपनी उपलब्धियों का दिखावे की प्रवृत्ती से दूर रहे संतान का व्यवहार वहरकते आपकी चिंता का कारण बन सकते है परन्तु समस्याओं का समाधन शांतिपूर्ण तरीके से निकालना उचित रहेगा लेंदेन करते समय पेपर्स वगेरा अच्छी तरह चेक कर ले बिजनेस में मेहंत के मुताबिक नतीजे मिलेंगे मार्केटिंग संबंधी कारियों पर अधिक ध्यान दे किसी बड़े अधिकारी या राजनीतिगे से आपकी मुलाकात फाइदेमंद साबिद होगी प्राइवेट नौकरी में आप पर काम का दबाव रहेगा प्रमोशन भी संभव है दामपत्य जीवन में आपसी तालमेल में कमी रह सकती है बेहतर होगा कि समय के अनुसार अपने व्यवहार में भी उचित परिवर्तन लाएं वायू विकार वपेट से संबंधित दिक्कतें परेशान करेगी ज्यादा गरिष्ट और तैलिय भोजन खाने से परहेज करें भागेशाली रंग हैं हरा, भागेशाली अंख हैं चार आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगरदान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 90 प्रतिशत साथ दे रही है सिंग राशी पिछले कुछ समय से चल रही अस्ट वेस्ट दिन्चरिया में कुछ स्थिरता आएगी तथा अपने कारियों पर ध्यान दे पाएंगे किसी धार्मिक स्थल या एकांत में कुछ समय व्यतीत करने से आपको मानसिक सुकून मिलेगा संतान की गतिविधियां आपको चिंता मुक्त करेंगी कभी कभी आपका ध्यान कुछ गलत कारियों की और प्रेरित हो सकता है कुछ समय आत्म चिंतन में भी जरूर लगाएं निवेश संबन्धी गतिविधियां फिलहाल स्थगित ही रखें भायों के साथ चल रहे किसी विवाद को शांति पून तरीके से हल करने का प्रयास करें कारोबारी मामलों में कोई भी निर्ने लेते समय किसी अनुभवी व्यक्ती से सलाहमश्वरा अवश्य करें ऐसा करना आपके लिए फाइदे मंद ही रहेगा लेकिन अभी कारे छेतर में कोई उचित बदलाव आने की संभावना नहीं है इसलिए वर्तमान कारे प्रणाली पर अपना ध्यान केंद्रित रखें पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित सामंजसे रहेगा नजदी की संबंधियों के साथ कोई मेल मुलाकात जैसा प्रोग्राम भी बन सकता है स्वास्थे ठीक रहेगा किसी प्रकार की चिंता ना करें परन्तु अपने स्वास्थे के प्रती लापरवाही बरतना उचित नहीं रहेगा भागेशाली रंग हैं लाल, भागेशाली अंख हैं छे आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगरदान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 88 प्रतिशत साथ दे रही है कन्याराशी अपनी विचार शैली में सकारात्मत बनाएं अपने संबंधियों तथा मित्रों के साथ संपर्क में रहने से रिष्टों में मधुर्ता बनी रहेगी विदेश जाने के लिए प्रयासर्थ विद्यार्थियों को कोई शुब सूचना मिल सकती है घर के किसी अविवाहित सदसे के लिए उचित रिष्टा सकता है अपने कारेभार को अन्य लोगों के साथ बाटे अपनी सामर्थे से अधिक कारेभार लेना आपको बुरी तरह ठका देगा रुपे पैसे से संबंधित लेंदेन को लेकर किसी के साथ लड़ाईच गड़ा होने जैसी आशंका है परन्तु सावधानी रखने से इन परिस्थितियों को टाला जा सकता है व्यवसाइक कारियों में ज़्यादा निवेश ना करें क्योंकि अभी परिस्थितियां ज़्यादा अनुकूल नहीं है और इसका असर आपकी आर्थिक व्यवस्था पर भी पड़ेगा आफिस में आपके उपर अतिरिक्त कारेभार भी आ सकता है परन्तु धेरे रखने के अलावा और कोई हल नहीं है पारिवारिक जीवन सुखद रहेगा प्रेम संबंधों में मदूर्ता बनाए रखने के लिए एक दूसरे के प्रती विश्वास की भावना रखे बदलते मौसम से अपना बचाव करने के लिए अपनी दिंचरिया और खान-पान को विवस्थित रखे योगा, मेडिटेशन इसका उचित हल है भागेशाली रंग है केसरिया, भागेशाली अंख है नौ आज का उपाए खाने पीने की वस्थु का अगरदान करें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 90 प्रतिशत साथ दे रही है तुलाराशी अपनी किसी व्यक्तिगत योजना को कारे रूप देने का अनुकूल समय है तथा उसके बेहतर परिणाम भी मिलेंगे नजदी की संबंधियों के आगमन से खुशी भरा वातावर्ण बना रहेगा प्रॉपर्टी से संबंधित कोई कारे अटका हुआ है तो आज उसका समाधान मिल सकता है अपनी योजनाओं को सीक्रेट भी रखें वरना उन्हें कारे रूप देने में व्यवधान आ सकते हैं किसी प्रकार की यात्रा करने या वाहन इस्तेमाल करने से परहेज करें क्योंकि इस समय कोई चोट या दुरगटना की आशंका दिख रही है बिजनेस के नजरिये से ग्रह स्थिती अनुकूल है आप थोड़ी सी सुजबूज द्वारा ही आप परिस्थितियों को बेहतर बना लेंगे करमचारियों के साथ आपके अच्छे संबंद उनके मनोबल को बढ़ाएंगे कारियों को मन लगा कर करेंगे कोई कारोबारी यात्रा का प्लान भी बनेगा दामपत्य जीवन में छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज रखे इससे आपसी संबंधों में मधुर्ता बनी रहेगी प्रेम संबंध भी भावना प्रधान रहेंगे स्वास्ते संबंधी दिक्कतें बढ़ेंगी अपनी देखबाल खुद करें आयुर्वेद का इस्तेमाल करें भागेशाली रंग है सफेद भागेशाली अंख है एक आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगरदान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किसमत आपका 85 प्रतिशत साथ दे रही है किसी अनुबवी व्यक्ति के मार्ग दर्शन और परामर्ष द्वारा आपका मेहित्व पूर्ण कारे संपन होगा और आपका मनोबल भी बढ़ेगा रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस लेने के लिए समय अनुकूल है मीडिया तथा ओनलाइन गतिविधियों के माध्यम से नई-नई जानकारियां हासिल करें अपने आत्मसमान के प्रती सचेत रहे और किसी भी तरह का समझोता न करें समय आने पर परिस्थितियां धीरे-धीरे अनुकूल होती जाएंगी अपने कारियों को मन मुताबिक तरीके से संपन करने के लिए कुछ रन्नीती बनानी भी जरूरी है व्यवसाए में किसी भी तरह का रिस्क नाले नुकसान होने की स्थिती बन रही है व्यवसाएक गतिविधियां सामाने ही रहेंगी जरूरत मुताबिक काम बनते जाएंगे युवाओं को अपने करियर से संबंधित सफलता मिल सकती है घर का माहौल सुखद रहेगा आपसी संबंधों में और अधिक मधूरता आएगी प्रेम संबंधों के मामलों से दूरी बना कर रखे वर्तमान मौसम से अपना बचाव रखना जरूरी है अपना आहार और दिन्चर्या विवस्थित रखे भागेशाली रंग हैं बादामी भागेशाली अंख हैं चार आज का उपाए खाने पीने की वस्थू का अगरदान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 82 प्रतिशत साथ दे रही है धनुराशी कोई भी कारे करने से पहले उसकी योजना बनाने और उससे संबंधित जानकारी हासिल करने से आप ज्यादा बेहतर परिनाम हासिल कर पाएंगे घर के साथ बाहरी गतिविधियों पर भी ध्यान दे धर्मकर्म के प्रती विश्वास बनाए रखने से आपका सकारात्मक्ता और मनोबल बढ़ेगा किसी नजदी की मित्र के गलत वेवहार से आप भावनात्मक रूप से कुछ समय के लिए दुखी हो सकते हैं परंतु जल्दी ही अपनी मनों स्थिती पर काबू भी पालेंगे परिवार जनों के साथ अपनी समस्याओं को शेयर करने से समाधान मिल सकता है व्यवसाईक कारे प्रणाली में कुछ बदलाव जरूरी है इससे आंतरिक व्यवस्था में भी सुधार आएगा कला, टूर एंड ट्रेवल्स, मीडिया आदी जैसे क्षेतरों में बेहतरीन मुनाफा होने की समभावना है ओफिस में किसी साथी से विवाद की स्थिती बन सकती है इसलिए सावधान रहें पति-पत्नी आपसी संबंधों में उचित सामंजसे बना कर रखें विवाहित्तर संबंधों का आपके मान समान पर नकारात्मक प्रभाव पढ़ सकता है भावनात्मक रूप से खुद को कुछ कमजोर महसूस करेंगे साथ ही डिप्रेशन जैसी स्थिती रहेगी सकारात्मक बने रहने के लिए कुछ समय प्रानायाम और मेडिटेशन जरूर करें भागेशाली रंग हैं गुलाबी भागेशाली अंख हैं तीन आज का उपाएं खाने पीने की वस्तु का अगर दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका असी प्रतिशत साथ दे रही है मकर राशी स्थान परिवर्तन की योजना बन रही है तो उस काम करने के लिए अनुकूल समय है किसी भी परिस्थिती में आप अपना काम निकलवाने में सक्षम रहेंगे रुका हुआ या अटका हुआ पैसा वापस मिलने की संभावना है अपनी कारे प्रनाली और कारे क्षमता को और अधिक बेहतर बनाने की भी जरूरत है उच्छ शिक्षा के लिए स्टूडेंट्स को किसी तरह की रुकावटे आ सकती है गैर कानूनी कामों में दिल्चस्पी न ले वरिष्ट लोगों के मार्ग दर्शन से कारोबारी समस्याओं का समाधान मिलेगा तथा कारे समय अनुसार पूरे होते जाएंगे जिस से आर्थिक स्थिती सामाने हो जाएगी कहीं भी मनी इन्वेस्टमेंट ना करे नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए आज का दिन बहुत ही चुनोती पूर्ण रहेगा पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित संबंध से रहने से घर में खुशनुमा माहौल रहेगा प्रेम संबंधों में गल्तफ हमी की वजह से दूरी आ सकती है अपने स्वास्थे के प्रती लापरवाही ना करे हल्की फुल्की मौसमी परेशानिया रहेंगी आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करे भागेशाली रंग हैं जामुनी, भागेशाली अंख हैं आठ आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगर दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 87 प्रतिशत साथ दे रही है कुम्वराशी कई तरह की गतिविधियों में वेस्तता रहेगी साथ ही पारिवारिक तथा सामाजिक गतिविधियों में उचट विवस्ता बनाकर रखने में आपका विशेश योगदान रहेगा दैनिक कारियों के साथ साथ अपनी होबी के लिए भी कुछ समय निकाल कर सुकून महसूस करेंगे दूसरों के मामले में हस्तक्षेप करने की बजाए अपने व्यक्तिगत कारियों पर ही ध्यान दे कोई नकारात्मक बात होने से मन विचलित रहेगा बच्चों की संगती और गतिविधियों को नजर अंदाज ना करें और उनका मार्ग दर्शन करते रहें व्यवसाय में काम की अधिकता वजह से कुछ अथोरिटी अपने करमचारियों को भी देना उचित रहेगा इस से आपका कारे भार हलका होगा नया काम शुरू करने के लिए स्थिती ठीक नहीं है मल्टीनेशनल कमपनी में कारे रत लोग अपना प्रोजेक्ट आसानी से पूरा कर लेंगे वैवाहिक संबंधों में मधूर्ता रहेगी प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करने से संबंधों में और अधिक नजदीकिया आएंगी गैस और कब्ज की वजह से दिंचर्या अस्तव्यस्त रह सकती है अपनी जांच करवाएं तथा उचित इलाज ले भागेशाली रंग हैं सफेद, भागेशाली अंख हैं तीन आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगरदान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 90 प्रतिशत साथ दे रही है मीन राशी कोई सरकारी मामला अटका हुआ है तो आज उससे राहत मिलने की संभावना है आज पारिवारिक सुख सुविधाओं को लेकर दिल खोल कर खर्च करेंगे धार्मिक स्थान में भी आपका सेवा संबंधी कोई योगदान रहेगा जिससे मानसिक सुकून और शांती महसूस होगी किसी अन्य व्यक्ती की वजह से परिस्थितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती है इसकी वजह से आपके स्वभाव में तनाव वज्चिर चिरापन रहेगा परंतु धैरे बनाकर रखना जरूरी है क्योंकि इसका असर आपके परिवार पर भी पढ़ सकता है कारोबार में उपलबधियां सामने आएंगी उन पर गंभीरता से अमल करें क्योंकि भविश्य में यह योजना आपके लिए लाबदायक साबिद होगी प्रोपर्टी से जुड़े व्यवसाय में भी कोई बेहतरीन डील होने की संभावना है नौकरी में सहयोगियों के साथ संबंध खराब ना करें दामपत्य संबंधों में मनमुटाव का कारण आपकी कोई जिद ही हो सकता है आपको अपने स्वभाव में लचीलापन लाना अती आवशक है संतान प्राप्ती के इच्चुक लोगों को कोई खुश खबरी मिलेगी डाइबिटिक लोग अपनी निमित जांच अवश्य करवाते रहें तथा अपने खानपान का विशेश ध्यान रखें भागेशाली रंग हैं ओरेंज, भागेशाली अंख हैं पांच आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगर दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा भागे मीटर पर किस्मत आपका 84 प्रतिशत साथ दे रही है